जटिल समस्या हो या भाग्य वाधा हो व्यापार, नौक्री, शादी की समस्या, करियर की चिंता हो या वैवाईक जीवन में हो सुक्का भाव पाईए अपनी समस्त जोतिश्य तथा वास्तु समस्याओं का सरल, चमतकारी, प्रभाविशाली समाधान, एक जानमाना और विश्वस्तिय नाव आचारे पंडित श्री वैभवनात शर्माजी काशी के चार सो वर्ष पुराने, प्रतिष्ठे और अंतर राष्ट्रे अख्याती प्राव, राज जोतिशी परिवार की आठवी बिड़ी के जोतिशी और वास्तु शास्त्री आचारे पंडित श्री वैभवनात शर्माजी के द्वारा व्यक्तिगर्थ या फिर फोन पर अपॉइंट्मेट लेने के लिए कॉल करें 9818-300-146-9990-724-131 या फिर इमेल करें शर्मा.webhub at the rate gmail.com पर मैं हूँ वैभवनात शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल वैभवन पिछले कुछ दिनों से हम लोग आपको सामुद्रिक जोतिश के बारे में जानकारी दे रहे हैं तामुद्रिक जोतिश के बारे में मैंने आपको बताया कि ये शरीर के अलग-अलग प्रकार के लक्षडों से जुड़ा हुआ शास्त्र है व्यक्ति की आखें, दात, नाक, बाल, आपकी स्किन, आपके नेल्स, यानि आपके नाखून, आपका स्किन टोन, आपका कॉंपलेक्शन ये भी बहुत कुछ बताते हैं हमारे जीवन के बारे में, हमारे भविश के बारे में और हमारे future possibilities के बारे में तो इसी क्रम में आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आप किसी भी व्यक्ति की आँख देख करके ये जान सकते हैं कि ये व्यक्ति विद्वान होगा या धन्वान जिहां आप अपनी आँख देख करके भी जान सकते हैं आपकी आँख बताती है कि आप विद्वान होंगे या होंगे धन्वान नेत्रों को जीवन का दरजा दिया गया है लेकिन कभी कभी नेत्रा आपके राज भी खोल देते हैं दरसल आखों की भी अपनी एक जबान होती है और आख जो है वो मन में छिपे हुए राज को बयान कर देते हैं यानि खोल देते हैं आँखों में जांक करके ही पता चलता है कि कोई व्यक्ति खुश है अपने जीवन में इस समय या फिर व्यक्ति के जीवन में कुछ दुख की इस्तिती चाई हुई है सिर्फ इतना ही नहीं आँखों से किसी व्यक्तिके व्यक्तित्व और भविश को भी बहुत आसानी से जाना सकता है अपनी आँखों को आप बहुत गौर से देखे क्या आपकी आँखें बड़ी-बड़ी हैं अगर आपकी आँखें बड़ी-बड़ी हैं और इनमें आपको मासूमियत नजर आती है और आँख के अंतिम सिरे में दोनों साइड में लास्ट कॉर्नर में आपको रेडनेस दिखा देती है तो आप समझ जाए कि आप बहुत बड़े भागेशाली व्यक्ति हैं जीवन में आपको बहुत सारा मान सम्मान और बहुत सारा धन प्राप्त होने वाला है भविश पुराण के नुसार इस तरह की आखों वाले व्यक्ति बहुत धनवान माने गए हैं जिन व्यक्ति क आँखें जो हैं शहद के समान पीलापन या भूरापन लिये होती हैं वो बहुत उदार रिदय वाले होते हैं इनमें ईश्वर के प्रती बहुत गहरी आस्ता होती है ऐसे लोग आगे बढ़ करके जरूतमन लोगों की सहायता जरूर करते हैं जिनकी आँखें बहुत बड़ी ह होती हैं वो भाग्यवान होते हैं और आखों का रंग नीला अगर है तो आप निश्चिती बहुत ही विद्वान बहुत इंटेलिजन्ट विक्ती होंगे और सिर्फ अपने देश में ही नहीं विदेशों में भी आप अपनी विद्या से बहुत अच्छा नाम कमा सकते हैं आ बहुत अच्छे सलाकार होते हैं जिन व्यक्तियों की आखें गोल और चक्र के समान घूमने वाली होती हैं ऐसे लोगों से आपको जो है बहुत ज़्यादा सावधान रहना चाहिए ऐसे व्यक्तियों में दूसरों की संपती और सामान को हड़पने और चोरी करने की प्रवि होती है अगर कोई व्यक्ति आपसे पूरे confidence से आख मिला करके बात ना कर पाएं आख मिलाने में वो आखें चुरा है तो आप समझ सकते हैं कि निश्चे तोर पर इसके अंदर आत्मविश्वास की confidence की कमी है तो इस तरीके से अलग-अलग प्रकार की आखों को देख करके की प्रविर्ति उसकी आदतों के बारे में अंदाजा लगा सकते हैं आशा करता हूं कि ये छोटे-छोटे informative वीडियो आपको बहुत पसंद आ रहे होंगे मित्रों अगर अभी तक आपने मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्दी से जल्दी कीजिए धन्यवाद आचारे पंडित श्री वैभवनात शर्माजी काशी के 400 वर्ष पुराने प्रतिष्ठे और अंतर राष्ट्रे ख्याती प्राव राज जोटिशी परिवार की आठवी बिड़ी के जोटिशी और वास्तु शास्त्री आचारे पंडित श्री वैभवनात शर्माजी के द्वारा व्यक्तिकर्द या फिर फोन पर अपॉइंट्मेट लेने के लिए कॉल करें 9818-300146-9990724131 या फिर इमेल करें sharma.webhub at the rate gmail.com पर